2018 काफी अलग साल रहा था शाओमी के लिए क्योंकि इस पर शाओमी को पहली बर तगड़ा कॉम्टिशन देखने को मिला था और इस पर शाओमी ने खुज भी कफी अच्छा कॉम्टिशन दिया दूसरे कही बरान को लेकिन आज हम इस वीडियो में बात करने वाले कि शाओमी कौन कॉंसर किने फोन 2018 में लांच करें और वो फोन मार्केट में चले हैं नहीं तो इसके बाहर में बात करते हैं तो साल की शुरुआत हुई थी वहां पर शाओमी ने रिलीस के था शाओमी नोट 5 और नोट 5 प्रो तो देख जा तो नोट 5 प्रो काफी अच्छा डवाइस जैसे उसमें डिस्प्ले डॉल केमरा स्नेपड़गन 636 मतलब एक अच्छा फून मिलता था लोगों को और लोगों को यह फोन पसंद भी आया और मार्केट में खूब चला लेकिन वहीं बात करें रेडमी नोट 5 की ना तो वह उता जादा सुक्सफुल यहां क्योंकि जो र स्नेपड्रेगन 450 की उपर आया एटीन स्टूनां का डिस्प्ले आया और शुरू में चला पर बाद में आगे चल किता जादा नहीं पिक पाया क्योंकि इसका में रीजन यह था कि दूसरी ना उन्होंने रेडमी 5 के सिमिलर प्राइस रींजर में काफी अच्छे फोन को नि देखने को मिलता था तो देखा जातो जो सेल्फी लवर से ना उनके लिए सबसे शामी फोन हो गया था लेकिन इसके बाद जो फोन आयता ना वो था एमाई एटू यह एंड्रोइड बन प्रोग्राम के अंदर आयता और यह एमाई एवन का सक्सेसर तो और यह स्नैप रगन 660 के साथ आया था लेकिन इसमें से और इस भार हेडफोन जाक को हटा दिया ओपर से 180 नेंगर डिस्पली दिया थे तो देखा जाया तो इसको कोई मिला जोला response मिला यहाँनी कि कुछ लोग को फून पसंदाया कुछ लोग को पसंद नहीं आया और देखाँ़ दो शामी जो पहचा आना जाता था था वह पहचा आना जाता था था अपनी value for money के कारण यहाँनी की जो specification Xiaomi देता है अब Redmi 6 Xiaomi ने इसलिए जल्दी लाँच कर दिया क्योंकि Redmi 5 शुरू में चला पर बाद में इतना नहीं चला और Redmi 6 के नोंने तीन मॉडल लेंगा ले और यह भी फोन स्नैप ड्राइड़न 6 के उपर जबकि जो रैडमी 6 और यह पहली बार ऐसा हुआ तक शाओमी ने इन फोन के नरखनी मीडिया टेक की चिप डाली हो और यह फोन इंडिया में बिकने आयों तो यह भी काफी कमाल की बात है और शाओमी ने भी मीडिया टेक कर र सबसे पॉपलर होने वाला था जी हां मैं बात कर रहों पोको हैवन की और इससे लॉंच यह सब ब्रांड के अंदर जो की पोको था और आज यह फोन यह 20,000 रुपे में मिलता और पोको हैवन में देखा है तो स्ने अप्रगन 845 6GB रम एक नॉच और नॉच और नॉच के अं इंडिया के अंदर इतना जादा सक्सेस्फुल और इतना जादा वाइका क्योंकि अभी से पहले जित्ते भी शाओमी ने इंडिया के अंदर फ्लेक्शेफ फोन निकाले जाना कोई भी था जादा नहीं बिकता था तो देख जो जो 20,000 सूपर वालम मार्केट है ना उसमें के लिए फोन पूरी तरीके से गेम चेंजर था और इसके बाद जो फाइनली जो लास्ट फोन शाओमी ने रिलीस के 2018 में वह था रैड्मी नोट 6 प्रो जो की रैड्मी नोट 5 प्रो में ही थोड़े बहुत इंप्रूम्मेंट करके लाए थे मैदल प्रोसेसर सिम्जा काफी क्वांप्टीशन में और देखने लगता है कि अधिक जल्दी कम होने वाला और देखा जाट तो 2019 में भी शाओमी को ख़दरना कॉम्मेटीशन मिलने वाला है बस शाओमी को गेम में बने रहना है और उससे पहले से जाधा अच्छे फोन को लांच करते रहना है तो द क्वांप्टीशन म करते बस शाओमी को ख़द।